नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर कैलाश। आज इस वीडियो में मैं आपको Halitosis या बैड ब्रेथ या मुंह से दुर्गंध आने की कंडीशंस के बारे में जानकारी दूंगा। दोस्तों, Halitosis क्या होता है? दोस्तों, Halitosis को बैड ब्रेथ, फाउल स्मेल के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, जब भी आप किसी से बात करते हैं तो आपके मुंह से बहुत ही दुर्गंध आती रहती है। आप जब भी सांस लेते हैं उस कंडीशंस में भी आपको स्मेल बहुत ज़्यादा आता है, जिससे कि आपके आसपास जो व्यक्ति बैठे हैं उनसे इस दुर्गंध से परेशानी होती है और आपको भी कहीं ना कहीं ये लगता है कि ये कंडीशंस क्या हो गई है, मेरे मुंह से क्यों दुर्गंध आ रही है। दोस्तों, कारणों की अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहला कारण होता है ओरल हाइजीन। दोस्तों, ओरल हाइजीन कहने का मतलब ये होता है कि अगर आप अपने दांतों की साफ सफाई, अपने मुंह की साफ सफाई नियमित तौर से नहीं करते हैं तो उस कंडीशंस में ये कंडीशन आती है, मुंह से दुर्गंध आने लगती है, फाउल ब्रेथ की समस्या होने लगती है। इसके अलावे अगर आप कुछ खाते पीते हैं, जैसे कि अगर आप प्याज, लहसुन, मूली या चिकन, मटन या फिश, मछली वगैरह खाते हैं तो उस कारण से भी आपको बैड ब्रेथ की कंडीशंस होती है, मुंह से बदबू दुर्गंध आने लगती है। दोस्तों, इसके अलावे अगर आपके दांतों में सड़न हो रही है, आपके दांतों में पायरिया हो गया है, इसके अलावे आपके गम्स में सूजन हो गई है, उसमें से स्वेलिंग हो रही है, पस आ रहा है, उस कंडीशंस में भी होती है। इसके अलावे अगर आपको क्रोनिक टॉन्सिल है, टॉन्सिल की कंडीशंस है या टॉन्सिल स्टोन, जैसा कि मैंने आपको इस टॉन्सिल स्टोन के वीडियो में बताया था कि फाउल स्मेल आना टॉन्सिल स्टोन की कंडीशंस में होती है, टॉन्सिलाइटिस में होती है, उस कंडीशंस में भी हो सकती है। इसके अलावे अगर आपको माउथ अल्सर है या स्टोमेटाइटिस है, आपके मुंह से बहुत ही ज़्यादा लार बनती है, लार गिर बन के निकलती रहती है, उस कंडीशंस में भी आपके मुंह से बहुत ही ज़्यादा दुर्गंध, बदबू आने लगती है। इसके अलावा अगर आपको कोई गैस्ट्रिक प्रॉब्लम है, कॉन्स्टिपेशंस की कंडीशंस है, आप जो भी कुछ खाते हैं तो वो सही से डाइजेस्ट नहीं हो पाता है, आपको गैस बनने लगती है, एसिडिटी की कंडीशंस रहती है, ढकारे बार-बार आने लगती है, उस ढकार के कारण भी आपने जो खाया है उसका स्मेल आता रहता है, बार-बार स्मेल आता है, तो इस कंडीशंस में बैड ब्रेथ की कंडीशंस होने लगती है। इसके अलावे अगर आप किसी पुरानी बीमारी की दवा आप खा रहे हैं, जैसे कि अगर डायबिटीज़ की दवा खा रहे हैं या किडनी से रिलेटेड कोई दवा खा रहे हैं या कोई भी ऐसी एंटीबायोटिक मेडिसिन्स ले रहे हैं जिसके कारण आपको ये प्रॉब्लम होती है। इसके अलावा एक और कंडीशन होती है, अगर आपका मुंह ड्राई है, ड्राई माउथ की कंडीशंस देखने को मिलती है उस जगह पे जब आप कोई दवाइयाँ लेते हैं, जो दवाई लेने से आपको ड्राई माउथ की कंडीशंस हो जाती है, उसमें भी आपके मुंह से दुर्गंध आने लगती है। दोस्तों, यहाँ पे एक बात और कंफर्म कर देता हूँ कि ज़्यादातर मुंह से दुर्गंध सुबह-सुबह आता है, क्योंकि रात में जो है आपके मुंह में जो सलाइवा है वो बहुत कम बनता है, लार बहुत कम बनता है और उसमें ऑक्सीजन की कमी रहती है, जिसके कारण सुबह-सुबह जब आप उठते हैं तो थोड़ी-सी मुंह से स्मेल आती है। तो ये एक नॉर्मल कंडीशंस है, लेकिन अगर ये लगातार बनी रही है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर आप कुछ खाते पीते हैं, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम्स है या कुछ दवाइयाँ अगर आप लेते हैं तो उस कंडीशन से आपको ये प्रॉब्लम्स हो सकती है। तो दोस्तों, इसके मैनेजमेंट की अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले आप अपने ओरल हाइजीन का ध्यान रखें। जब भी कुछ खाए या पिए तो आप आसानी से मुंह को पानी से अच्छी तरह से कुल्ला कर ले और ब्रश सुबह शाम ज़रूर करें, क्योंकि जो भी आप खाते पीते हैं तो उसके कुछ पार्टिकल्स होते हैं जो आपके गम्स में, आपके दांतों में बैठ जाते हैं, वो सड़न पैदा करने लगती है और उससे भी बहुत ही ज़्यादा Halitosis की कंडीशंस उत्पन्न हो जाती है, बैड ब्रेथ की कंडीशंस डेवलप हो जाती है। तो ये आपको करना है। इसके अलावा अगर आप टोबैको का ज़्यादा यूज करते हैं, जो लोग बहुत ज़्यादा तंबाकू खाते हैं या स्मोकिंग करते हैं, ड्रिंकिंग करते हैं, उस कंडीशंस में भी आपके मुंह से बहुत ही ज़्यादा स्मेल आती है। इसके अलावा जो लोग गुटखा वगैरह का ज़्यादा यूज करते हैं तो उस कंडीशंस में भी Halitosis हो जाती है और उनके मुंह से दुर्गंध आती रहती है, स्मेल आती रहती है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं homoeopathic medicine की, जिसको लेने से आपकी Halitosis या जो मुंह से स्मेल आती है वो ठीक हो जाएगी। दोस्तों, इसके लिए सबसे पहली मेडिसिन है वो है मर्कसॉल। मर्कसॉल उस कंडीशंस में लेना है जब आपके मुंह से बहुत ही ज़्यादा सलाइवा हो रही है, आपको स्टोमेटाइटिस हो गया है, माउथ अल्सर हो गया है, या आपके दांतों में सड़न हो गई है, आपके दांत झड़ चुके हैं, आपके गम्स में सूजन हो गया है, उस कंडीशंस में हो जा, हो जाती है। इसके अलावे अगर आपको पायरिया की कंडीशंस है उसमें भी आपको ये बहुत काफ़ी रिजल्ट्स देती है। इसके अलावे अगर आपको स्वाद बदलता रहता है, कभी सावर, कभी स्वीट, कभी तीखा, इस तरह का मुंह का टेस्ट अगर बदलता रहे तो उस कंडीशंस में मर्कसॉल थर्टी पोटेंसी में आपको दो बूंद दिन में चार बार आपको लेना है। इसके अलावे नेक्स्ट मेडिसिन है वो है पल्साटिला। दोस्तों पल्सेटिला उस केसेस में ज़्यादा यूज की जाती है जब भी आपको गैस्ट्रिक प्रॉब्लम्स रहती है, कंस्टिपेशंस रहती है, मुंह से खट्टी खट्टी डकारें आती रहती है, चिकन मटन या कुछ भी खाना खाते हैं तो आपको गैस का फॉर्मेशन हो जाता है, कंस्टिपेशन की समस्या रहती है, तो उस कंडीशंस में आपको पल्सेटिला थर्टी पोटेंसी में आपको लेनी है। दोस्तों इसके अलावे आपको स्मोकिंग नहीं करना है, अल्कोहल का यूज नहीं करना है, गुटखा तंबाकू वगैरह को नहीं यूज करना है। दोस्तों ये दो मेडिसिन्स आप सिम्टम्स के आधार पे अगर आप लेते हैं तो Halitosis की कंडीशंस पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलता हूं फिर नई वीडियो में कुछ नई जानकारियों के साथ। तब तक के लिए आपसे विदा लेता हूं, धन्यवाद।